जय हिंद दोस्तों, मैं रणधीर Adhir Agri Tech के आपके यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि एक एकड़ तालाब में या किसी भी तालाब के साइज़ में आपको कितनी मछली की डेंसिटी रखनी होती है, यानी कौन से फिश की स्टॉकिंग डेंसिटी कितना होना चाहिए, इस बारे में आज हम चर्चा करेंगे। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ है दोस्तों, और जो भी नए फिश फार्मर हैं या जो पुराने फिश फार्मर हैं जो फार्मिंग कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों ये देखा जा रहा है इस समय कि जो नए फार्मर्स फिश फार्मिंग शुरू कर रहे हैं उनको डेंसिटी का नॉलेज ना होने के कारण कितना संख्या में उनको अपने तालाब में बच्चों को डालना होता है, स्टॉक करना होता है, उसकी एग्जैक्ट जानकारी ना होने के कारण वो अपने तालाब में बहुत ज़्यादा मात्रा में सीड को स्टॉक कर दे रहे हैं और कहीं ना कहीं फिर कुछ समय बाद उनको बहुत ज़्यादा मोर्टेलिटी देखने को मिल रही है। और साथ अगर मोर्टेलिटी नहीं भी फेस कर पा कर रहे हैं तो वो ग्रोथ नहीं ले पा रहे हैं सही टाइम पे अपनी मछलियों का। इसलिए दोस्तों अगर फिश फार्मिंग में आपको सफल होना है, खासकर IMC कल्चर में, तो आपको डेंसिटी का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है कि कितनी मछलियाँ कितनी मछलियाँ आपको अपने पॉन्ड में स्टॉक करना होता है दोस्तों। तो इसी बारे में आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे। चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं आईएमसी मछली के बारे में कि इनकी डेंसिटी कितनी होनी चाहिए आपके पॉन्ड में। आईएमसी मछली जो होता है इंडियन मेजर कार्प, इसमें जो आती है कैटेगरीज की मछलियाँ, उसमें रोहू, कतला, मृगल और जिसको नैनी भी बोलते हैं, साथ ही तीन तरह के और कार्प मछलियाँ हैं, grass carp, silver carp, common carp. ये छः वैरायटीज़ अक्सर अपने यहाँ प्रेफर किया जाता है फिश फार्मिंग में। और लोग कोशिश करते हैं कि रोहू कतला का फार्मिंग ज़्यादा करें क्योंकि इसका मार्केट डिमांड बहुत ज़्यादा है अपने एरिया में। लगभग सभी जगहों पे इन मछलियों का मार्केट डिमांड बहुत ज़्यादा है और इनको करने से प्रॉफिट भी ज़्यादा होता है क्योंकि इनका मार्केट रेट भी बहुत ज़्यादा है। इन मछलियों की डेंसिटी के बारे में बात करूं दोस्तों तो इसका जो एग्जैक्ट डेंसिटी है, जो साइंटिफिक तरीका है फिश फार्मिंग करने का, वो आपको बताता चलूँ कि प्रति एकड़ जो भी मेरा कैलकुलेशन चलेगा दोस्तों वो मैं आपको प्रति एकड़ यानी एक एकड़ के हिसाब से बताऊंगा, ताकि आपको कैलकुलेट करने में आसानी हो कि अगर आपका छोटा भी तालाब है तो आपको कितना सीड उसमें स्टॉक करना है और अगर आपका बड़ा तालाब है तो आपको कितना सीड स्टॉक करना है। यहाँ मैं एक चीज़ आपको बताता चलूँ सबसे पहले ही कि एक एकड़ तालाब में आपको जो आईएमसी के सीड को स्टॉक करना होता है दोस्तों, उसकी संख्या जो है वो 3000 से 3500 बीच में होना चाहिए। लेकिन दोस्तों जो 3000 से 3500 के बीच की संख्या होनी चाहिए वो इंस्टेंट ईयरलिंग होना चाहिए। इंस्टेंट ईयरलिंग मतलब जिसको 8 से 10 महीने के बीच आपने रोक रखा है और छोटे जगह पे ज़्यादा मात्रा में सीड स्टॉक करके उसको रोक रखा है, जबकि उसको उसको रोकने का मतलब है कि वो नर्सरी पॉन्ड में रखा गया है, ना कि उसको रेयरिंग या ग्रो आउट तालाब में रखा गया है। इंस्टेंट ईयरलिंग फिशेस का जो साइज़ होना चाहिए वो 50 ग्राम प्लस होना चाहिए। 100 ग्राम अगर आप कर लेते हैं 8-10 महीने में तो बहुत अच्छा है, लेकिन मिनिमम 50 ग्राम से ऊपर की मछलियों को आप स्टॉक करते हैं तभी जाके आप 8 से 9 महीने में अपने जो फिशेज है उसको 1 केजी प्लस कर पाएंगे। नहीं तो अगर दोस्तों आप ईयरलिंग या जीरा साइज मछली को स्टॉक करते हैं तो ये आपका कल्चर 1.5 साल का हो जाता है। कतला वक्त को छोड़ दिया जाए तो रोहू जो है, मृगल जो है, ये लगभग 1.5 साल का वक्त लेता है अगर आपने छोटे साइज़ के बच्चे को स्टॉक किया है। इसलिए दोस्तों अगर आप नए ताला नए फार्मर हैं या आपको आईएमसी का कल्चर करना है, सही टाइम पे आपको उससे प्रॉफिट लेना है और सही टाइम पे आपका कल्चर रनिंग करता रहे। रनिंग का मतलब कि हर साल आप प्रोडक्शन निकालते रहें, इसलिए आपके पास एक नर्सरी पॉन्ड होना चाहिए जिसमें आप उतने ही बच्चे को रखें। अगर आपके पास एक एकड़ का तालाब है, उसके लिए आप आठ से दस हज़ार स्क्वायर फीट का एक नर्सरी तालाब अपने पास रखिए। यानी आप जो जीरा साइज या स्पॉन स्टॉक करेंगे, जो एक्सपर्ट है वो स्पॉन भी स्टॉक कर लेते हैं, लेकिन अगर आप नए हैं तो आप जीरा साइज का सीड स्टॉक करिए। और अगर आपको एक एकड़ तालाब में पैंतीस सौ बच्चा या मैक्सिमम चार हज़ार बच्चे को स्टॉक करना है तो उसमें आप फिफ्टी परसेंट एक्स्ट्रा उसमें स्टॉक अपने नर्सरी पॉन्ड में रखिए, क्योंकि जो मोर्टेलिटी होनी होती है वहाँ होती है। अगर आप सीधे इन जीरा साइज या फिंगरलिंग को आप अपने पॉन्ड में ही तालाब स्टॉक करेंगे तो वहाँ भी मोर्टेलिटी देखने को मिलता है। और मोर्टेलिटी ना भी मिले तो मछलियाँ गायब हो जाती हैं। अक्सर ये देखा गया है कि जब हार्वेस्टिंग होती है तो उतनी मात्रा में मछली निकलती नहीं। उसका रीज़न यही है कि मछलियाँ मोर्टेलिटी हो जाती है, उतना छोटा होता है कि पता नहीं चलता तालाब में कि वो ऊपर आके आपको दिखे। कुछ ही मछलियाँ आपको दिखती हैं, सारी सारी मछलियाँ नहीं दिखती हैं, कुछ नीचे ही बैठ के सड़ जाती हैं। ताकि अगर 30 से 50 परसेंट के बीच में आपकी मोर्टेलिटी होती है तो जितना बच्चा आपको स्टॉक करना है वो आपका इंस्टेंट ईयरलिंग आपको वहाँ पे मिल जाए। एग्जैक्ट डाटा था कि अगर आप आईएमसी का ईयरलिंग यानी इंस्टेंट ईयरलिंग अपने तालाब में स्टॉक करते हैं तो आपको 3000 से 3500 का बच्चा स्टॉक करना है साइंटिफिक तरीके से। अगर यही चीज़ आप जीरा साइज का बच्चा स्टॉक करते हैं या ईयरलिंग बच्चा स्टॉक करना चाहते हैं, अगर आपके पास नर्सरी तालाब नहीं है और ईयरलिंग बच्चा यानी जो इसका साइज इतना बड़ा होता है और लगभग वो जो होता है साठ से नब्बे दिन का बच्चा होता है, उसको स्टॉक करेंगे तो वो उसकी संख्या पाँच हज़ार से छः हज़ार के बीच में होनी चाहिए, क्योंकि उसमें मोर्टेलिटी आएगा ही आएगा कुछ ना कुछ, और वो जाके फिर लास्ट में आपका ढाई से तीन टन का प्रोडक्शन जो एक टारगेट होता है प्रति एकड़ आईएमसी का, वो आपको मिलेगा। ये तो हुआ दोस्तों आईएमसी का कल्चर का। दोस्तों दोस्तों दूसरी वैरायटीज़ की बात करें तो उससे रूपचंदा मछली, ये भी एक काफ़ी हाई डिमांडेड फिशेज हैं और इसका मार्केट भी थोड़ा सा सिमिलर कम है आईएमसी की अपेक्षा, फंगेसियस से ज़्यादा है और आईएमसी जो मछलियाँ रोहू कतला उनसे थोड़ा सा कम है, लेकिन ग्रास कार्प के लेकिन दोस्तों ग्रास कार्प मछली के सिमिलर है, यानी उनके बराबर ही आपको इसका आ, जो है रेट मिल जाता है। तो दूसरा जो जो पॉपुलर मछली है अपने एरिया में वो है रूपचंदा, बहुत ज़्यादा अच्छा मार्केट पकड़ ली है, क्योंकि सिंगल बोन की मछली भी इसको भी कहा जाता है, कांटे इसमें कम होते हैं तो फंगेसियस की जगह आप इसको लोग ज़्यादा खाना पसंद कर रहे हैं। इसका भी जो स्टॉकिंग है तो गिल से सांस लेने वाली मछली, आ, क्योंकि ये पानी में ही इसको ऑक्सीजन चाहिए होता है, लेकिन इसकी डेंसिटी दोस्तों आप आईएमसी से डेढ़ गुना, यानी इसकी डेंसिटी दोस्तों आप बताता चलूँ कि आईएमसी से आप डेढ़ गुना ज़्यादा स्टॉक कर सकते हैं। वहीं पे आप रूपचंदा की डेंसिटी दोस्तों सात से आठ हज़ार बच्चा स्टॉक कर सकते हैं अपने तालाब में एक के जी साइज़ के लिए, और इसका ग्रोथ साइज भी अच्छा होता है। ये एक मतलब हर साल आप इसकी अगर अप्रैल मार्च में आपने इसकी स्टॉकिंग कर दी है तो अक्टूबर नवंबर तक आप इसे हार्वेस्ट कर लेंगे, क्योंकि इसका जो साइज़ है एक के जी आ जाता है आठ से नौ महीने में। आ, कुछ केसेज में छः महीने में भी देखा गया है जहाँ पे बताता चलूँ कि रूपचंदा मछली जो है आज के समय में हाइब्रिड मांगूर का ऑप्शन हो गया है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मांसाहारी मछली है, ब्राज़ीलियन फिशेज है और इसको पिराना कैटेगरी के भी मछली कहते हैं। आईएमसी में कहना तो गलत होगा, आईएमसी इसलिए कहा दिया जाता है क्योंकि ये गिल से सांस लेती है, पानी के अंदर सांस लेता है। लेकिन ये पिराना कैटेगरी की मछली है और बहुत ज़्यादा हार्ड फिशेज है, इसलिए इसके डेंसिटी को आप ज़्यादा रख सकते हैं। इससे आपका प्रोडक्शन भी चार से पाँच टन का मिलेगा पर प्रति एकड़। तो ये था दोस्तों रूपचंदा की मछली का। तीसरी वैरायटी की बात करें दोस्तों, वो है फंगेसियस। काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, सभी लोग जानते हैं हम फंगेसियस की। ये एक माउथ ब्रीडिंग फ़िश है, यानी वो पानी के ऊपर आके भी सांस ले लेता है। इसीलिए जो इसकी डेंसिटी है दोस्तों आईएमसी से पाँच गुना होता है प्रति एकड़ तालाब में। और अगर आपके पास छोटा तालाब है, आधे एकड़ एक एकड़ तालाब में, तो आपका आपको मैं सजेशन दूंगा कि आप या तो रूपचंदा मछली की तरफ जाइए या फिर फंगेसियस फिशेस की तरफ जाइए, क्योंकि जो छोटे तालाब होते हैं उसमें आईएमसी का ग्रोथ बहुत अच्छा नहीं होता और वहाँ पे एक वेरिएशन आ जाता है दोस्तों। कुछ मछलियों का वेट अच्छा मिलेगा, कुछ मछलियों का वेट कम मिलेगा, क्योंकि आईएमसी मछली को तैरना मतलब उनको घूमना बहुत ज़्यादा स्पेस चाहिए होता है। जितना ज़्यादा वो घूमती हैं, जितना फास्ट वो भागती हैं, उतना अच्छा ग्रोथ करती हैं। इसलिए छोटे तालाब में लोग आजकल फंगेसियस के को ज़्यादा पसंद करना है करना, क्योंकि ये जल्दी तैयार हो जाता है और इसके साथ साथ आप कुछ मात्रा में आईएमसी भी कर सकते हैं। मिश्रित मछली पालन एक मेरा वीडियोस पड़ा हुआ है, आपको यहाँ आई बटन पे लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप देख लीजिएगा कि मिश्रित मछली पालन कैसे करना है। चलिए दोस्तों बात करते हैं फंगेसियस के स्टॉकिंग डेंसिटी का। तो इसको दोस्तों प्रति एकड़ आप पंद्रह हज़ार तक स्टॉकिंग कर सकते हैं, अगर आपको कल्चर का एक दो साल का, दो साल तीन साल का एक्सपीरियंस है। नए कल्चर में स्टार्ट कर रहे हैं तो मेरा सजेशन रहेगा कि आप दस से बारह हज़ार बच्चा स्टॉक करिए। और इसका जो टारगेट होता है प्रोडक्शन लेने का, ये आठ से दस टन होता है दोस्तों। इसका प्रोडक्शन आप आठ से दस टन ले सकते हैं प्रति एकड़ तालाब में। आजकल ऐसा भी हो गया है कि कुछ लोग जो तीन से चार साल या बहुत अच्छा जिनको जानकारी हो गई है फंगेसियस करते करते, वो नर्सरी पॉन्ड रख के साल भर में दो बार हार्वेस्टिंग कर ले रहे हैं, क्योंकि इस समय हार्वेस्टिंग शुरू हो गई है। और जो पहले जो पिछले साल का बच्चा स्टॉक किए हुए थे अपने नर्सरी पॉन्ड में, उनको इस समय उन्होंने बड़ा कर लिया है, इस समय वो बेच रहे हैं। इस समय मार्केट रेट बहुत अच्छा मिलता है फंगेसियस का, 130 से 140 रुपये तक पर केजी है। और जैसे ही ये खाली करेंगे, जो फिर उन्होंने जो अपना एक नर्सरी सीड रखा हुआ था, फिर उसको दस दस लाइन के ऊपर का बच्चा, यानी 50 ग्राम 100 ग्राम का बच्चा, फिर से वो अपने तालाब में स्टॉक कर देंगे और चार महीने में ही अगले वो अक्टूबर नवंबर तक फिर उसे हार्वेस्ट कर लेंगे। तो ये एक्सपर्ट्स हैं जो काफ़ी ज़्यादा कई सालों से कर रहे हैं, उनके लिए अगर नए हैं तो आप इसको ट्राई मत करिए, नए हैं तो आप सिर्फ सिंपली पहले सीखने की कोशिश करिए और एक पहला कल्चर प्रॉफिटेबल लेके ले लीजिए, ताकि आपको अच्छा नॉलेज भी हो जाए, आपका आप समझ भी पाएँ कि किस तरह की किस तरह से आपको कल्चर करना होता है। नेक्स्ट मछली की बात करें दोस्तों तो वो जो पॉपुलर फिश है उसमें है सिंघी और देसी मांगूर। सिंघी और देसी मांगूर का भी कल्चर अपने यहाँ बहुत ज़्यादा करने लगा गया है दोस्तों। उसका रीज़न है क्योंकि ये हाई वैल्यू फिशेज है, माउथ ब्रीडिंग फिश है, हाई डेंसिटी में fish farming कर सकते हैं।
और ये बिकता भी ठीक ठाक है और इसका रेट जो है वो 400 से 600 रुपये तक मार्केट में मिल जाता है। हम स्टॉकिंग डेंसिटी की बात करें दोनों दोस्तों इस मछलियों का, तो इसको आप प्रति एकड़ पचास हज़ार तक का सीड स्टॉक कर सकते हैं। लेकिन अगर आप नए कल्चर स्टार्ट कर रहे हैं, पहला या दूसरा कल्चर है आपका, मेरा जो मैं आपको बार बार ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मेरा जो फोकस है वो नए फार्मर्स को, क्योंकि जो पुराने हैं वो जान गए हैं कि उनको कितनी डेंसिटी स्टॉक करनी है, क्योंकि एक दो बार झेलने के बाद या लॉस झेलने के बाद वो समझ जाते हैं कि हमने गलती की है। कभी भी सीड को आपको साइंटिफिक तरीके से करना है तो कभी भी आपको सीड किलो के भाव में नहीं स्टॉक करना है, <laughs> कुंटल के भाव में नहीं स्टॉक करना है दोस्तों। आपको हमेशा क्वांटिटी गिन के स्टॉक करनी है। गिनती में स्टॉक करिएगा तो आपका सारा कैलकुलेशन एग्जैक्ट चलता रहेगा, कितना ज़्यादा आपको खिलाना है, कितना आपका एफ सी आर आ रहा है, वो सारा कैलकुलेशन आपका एग्जैक्ट चलता रहेगा। लेकिन आप किलो के भाव में स्टॉक करेंगे तो आपका एग्जैक्ट आपको प्रॉफिट लॉस आपका नहीं पता चलेगा लास्ट में। तो इसलिए दोस्तों अगर आप नए हैं तो सिंघी मांगुर का जो सीड स्टॉकिंग है वो आप तीस हज़ार स्टॉक करिए, और अगर आप एक दो साल कल्चर कर लिए हैं तो पचास हज़ार तक का भी सीड स्टॉक कर सकते हैं। लास्ट में एक और मछली है जो दोस्तों टेंगना मछली। टेंगना भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर फिशेज है और ये इसका साइज़ थोड़ा छोटा होता है, पचास साठ ग्राम ही इसकी हार्वेस्टिंग है। अगर इसकी स्टॉकिंग डेंसिटी की बात करूँ तो ये जो पुराने तालाब हैं उनमें प्रति एकड़ सत्तर से अस्सी हज़ार बच्चा भी लोग स्टॉक कर ले रहे हैं, लेकिन ये मिलता थोड़ा महंगा है। और इनका सीड का जो रेट है सिंघी देसी मांगुर, इनका प्रति पीस जो है ढाई से पाँच रुपये तक अलग अलग समय में अलग अलग रेट के हिसाब मार्केट में मिलता है। इसलिए अगर आपको पचास हज़ार बच्चा स्टॉक करना है तो डेढ़ लाख का आपका सीडी हो जाएगा। तो इतना ज़्यादा रिस्क लेना सही नहीं है। मैं कहूँगा कि अगर आप इन मछलियों को स्टॉक करना चाहते हैं तो दस दस पंद्रह पंद्रह हज़ार के कई सारे तालाब बनाइए और उसमें एक प्रॉपर तालाब सिंघी पालन में और देसी मांगुर टेंगना पालन का एक मेरा वीडियोस पड़ा हुआ है, मैं आपको आई बटन पे यहाँ मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। आप वहाँ पे जाके इन सारी फिशेस के पालन की जानकारी ले सकते हैं और अपना कल्चर कंप्लीट कर सकते हैं दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय।